C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-6, Tribhuj aur uske Gun. पृष्ठ 125। 6.1 Bhoomika. आप देख चुके हैं कि त्रिभुज तीन रेखाखंडों से बनी एक बंद सरल आकृति है। इसके तीन शीर्ष, तीन भुजाएं व तीन कोण होते हैं। यहाँ एक त्रिभुज ABC आकृति 6.1 है। इसमें हैं भुजाएं रेखाखंड AB, रेखाखंड BC, रेखाखंड CA। कोण कोण BAC, कोण ABC, कोण BCA। शीर्ष A, B, C। शीर्ष A की सम्मुख भुजा रेखाखंड BC है। क्या आप भुजा रेखाखंड AB के सम्मुख कोण का नाम बता सकते हैं? आप जानते हैं कि त्रिभुजों का वर्गीकरण एक भुजाओं, दो कोणों के आधार पर किस प्रकार किया जाता है। एक भुजाओं के आधार पर विषमबाहु, समद्विबाहु तथा समबाहु त्रिभुज। दो कोणों के आधार पर न्यून कोण, अधिक कोण तथा समकोण त्रिभुज। ऊपर बताए गए सभी प्रकार के त्रिभुजों के आकारों के नमूने कागज से काटकर बनाइए। अपने नमूनों की साथियों के नमूनों से तुलना कीजिए और उनके बारे में चर्चा कीजिए। प्रयास कीजिए। एक त्रिभुज ABC के छह अवयवों यानी तीन भुजाओं तथा तीन कोणों के नाम लिखिए। दो लिखिए। एक त्रिभुज PQR के शीर्ष Q की सम्मुख भुजा। दो त्रिभुज LMN की भुजा LM का सम्मुख कोण। तीन त्रिभुज RST की भुजा RT का सम्मुख शीर्ष। पृष्ठ 126। तीन आकृति 6.2 देखिए तथा त्रिभुजों में से प्रत्येक का वर्गीकरण कीजिए। ए भुजाओं के आधार पर, बी कोणों के आधार पर।
आकृति छह दशमलव दो। यहाँ छह अलग अलग त्रिभुज दिए गए हैं। एक त्रिभुज ए बी सी, भुजाएँ ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, बी सी बराबर आठ सेंटीमीटर और ए सी बराबर आठ सेंटीमीटर। दो त्रिभुज पी क्यू आर, भुजाएँ पी क्यू बराबर दस सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर छः सेंटीमीटर और पी आर बराबर आठ सेंटीमीटर। तीन त्रिभुज एल एम एन, भुजाएँ एल एन बराबर सात सेंटीमीटर और एम एन बराबर सात सेंटीमीटर। चार त्रिभुज आर एस टी, भुजाएँ आर एस बराबर पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर, एस टी बराबर पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर और आर टी बराबर पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर। पाँच त्रिभुज ए बी सी, भुजाएँ ए बी बराबर तीन सेंटीमीटर, बी सी बराबर तीन सेंटीमीटर और ए सी बराबर सात सेंटीमीटर। छः त्रिभुज पी क्यू आर, भुजाएँ पी क्यू बराबर छः सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर छः सेंटीमीटर। आइए त्रिभुजों के बारे में कुछ और अधिक जानने का प्रयास करें। छह दशमलव दो त्रिभुज की माध्यिकाएँ। आप जानते हैं कि एक दिए गए रेखाखंड का लंब समद्विभाजक कागज मोड़ने की प्रक्रिया द्वारा कैसे ज्ञात किया जाता है। कागज के टुकड़े से एक त्रिभुज ए बी सी काटिए। आकृति छह दशमलव तीन। इसकी कोई एक भुजा मानो रेखाखंड बी सी लीजिए। कागज मोड़ने की प्रक्रिया द्वारा रेखाखंड बी सी का लंब समद्विभाजक ज्ञात कीजिए। कागज पर मोड़ की तह भुजा रेखाखंड बी सी को डी पर काटती है, जो उसका मध्य बिंदु है। शीर्ष ए को डी से मिलाइए। आकृति छह दशमलव तीन। यहाँ दो त्रिभुज दिए गए हैं। त्रिभुज ए बी सी। पहले त्रिभुज ए बी सी में बी सी पर एक बिंदु डी है, जो कि बी सी को दो समान भागों में बांट रहा है। दूसरे दिए त्रिभुज ए बी सी में ए डी को मिलाया गया है। रेखाखंड ए डी जो भुजा बी सी के मध्य बिंदु डी को सम्मुख शीर्ष ए से मिलाता है, त्रिभुज की एक Madhayika है। भुजाएँ ए बी तथा सी ए लेकर इस त्रिभुज की दो और माध्यिकाएँ खींचिए। Madhayika त्रिभुज के एक शीर्ष को सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु से मिलाती है।
पृष्ठ 127। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, एक त्रिभुज में कितनी माध्यिकाएँ हो सकती हैं? दो, क्या एक Madhayika पूर्णतया त्रिभुज के अंदर में स्थित होती है? यदि आप समझते हैं कि यह सत्य नहीं है तो उस स्थिति के लिए एक आकृति खींचिए। छह दशमलव तीन त्रिभुज के Shirshlamb. त्रिभुज के आकार वाला गत्ते का एक टुकड़ा ए बी सी लीजिए। इसे एक मेज पर सीधा ऊर्ध्वाधर खड़ा कीजिए। इसकी ऊंचाई कितनी है? यह ऊंचाई शीर्ष ए से भुजा बी सी तक की दूरी है। आकृति छह दशमलव चार। आकृति छह दशमलव चार। इस आकृति में त्रिभुज एबीसी को एक मेज पर सीधा खड़ा किया गया है। शीर्ष ए से भुजा बीसी तक अनेक रेखाखंड खींचे जा सकते हैं। आकृति छह दशमलव पाँच। इनमें से त्रिभुज की ऊंचाई कौन सी रेखाखंड प्रदर्शित करती है? आकृति छह दशमलव पाँच। त्रिभुज एबीसी में शीर्ष ए से बीसी पर अनेक रेखाखंड खींचे गए हैं। एएल त्रिभुज एबीसी का Shirshlamb है। वह रेखाखंड जो शीर्ष ए से सीधा ऊर्ध्वाधर नीचे रेखाखंड बीसी तक और उस पर लंबवत होता है, इसकी ऊंचाई होती है। रेखाखंड एएल त्रिभुज का एक Shirshlamb है। Shirshlamb का एक अंत बिंदु त्रिभुज के एक शीर्ष पर और दूसरा अंत बिंदु सम्मुख भुजा बनाने वाली रेखा पर स्थित होता है। प्रत्येक शीर्ष से एक Shirshlamb खींचा जा सकता है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, एक त्रिभुज में कितने शीर्ष हो सकते हैं? दो, निम्न त्रिभुजों में ए से बीसी तक अनुमान से Shirshlamb खींचिए। आकृति छह दशमलव छह। यहाँ तीन अलग-अलग त्रिभुज दिए गए हैं, जिसमें न्यून कोण, समकोण और अधिक कोण की बात है।
तीन, क्या एक Shirshlamb पूर्णतया त्रिभुज के अभ्यंतर में सदैव स्थित होगा? यदि आप समझते हैं कि यह सत्य होना आवश्यक नहीं है तो उस स्थिति के लिए एक आकृति खींचिए। चार, क्या आप कोई ऐसा त्रिभुज सोच सकते हैं जिसके दो Shirshlamb उसकी दो भुजाएँ ही हों? पाँच, क्या किसी त्रिभुज की Madhayika व Shirshlamb एक ही रेखाखंड हो सकता है? संकेत, प्रश्न चार व पाँच के लिए प्रत्येक प्रकार के त्रिभुज के Shirshlamb खींचकर खोज करिए। पृष्ठ 128 इन्हें कीजिए। कागज़ से काटी गई इन आकृतियों को लीजिए। एक समबाहु त्रिभुज, दो Samdwibahu Tribhuj तथा तीन विषमबाहु त्रिभुज। इनके Shirshlamb तथा माध्यिकाएँ ज्ञात कीजिए। क्या आप इनमें कुछ विशेषता पाते हैं? अपने साथियों के साथ इन पर चर्चा कीजिए। प्रश्नावली छह दशमलव एक। एक, त्रिभुज पी क्यू आर में भुजा क्यू आर का मध्य बिंदु डी है। रेखाखंड पी एम डैश है। पी डी डैश है। क्या क्यू एम बराबर एम आर है? यहाँ एक त्रिभुज पी क्यू आर दिया है। क्यू आर पर दो बिंदु हैं एम और डी। दो, निम्न के लिए अनुमान से आकृति खींचिए। ए, त्रिभुज ए बी सी में बी ई एक Madhayika है। बी, त्रिभुज पी क्यू आर में पी क्यू तथा पी आर त्रिभुज के शीर्ष लंब हैं। सी, त्रिभुज एक्स वाई जेड में वाई एल एक Shirshlamb उसके बहिर्भाग में है। तीन, आकृति खींचकर पुष्टि कीजिए कि एक Samdwibahu Tribhuj में Shirshlamb व Madhayika एक ही रेखाखंड हो सकता है। छह दशमलव चार, त्रिभुज का बाह्य कोण एवं इसके गुण। इन्हें कीजिए।
एक एक त्रिभुज खींचिए और इसकी एक भुजा BC को एक ओर बढ़ाइए। आकृति छह दशमलव सात। शीर्ष C पर बने कोण ACD पर ध्यान दीजिए। यह कोण त्रिभुज ABC के बहिर्भाग में स्थित है। हम इसे त्रिभुज ABC के शीर्ष C पर बना एक Bahay kon कहते हैं। आकृति छह दशमलव सात। यहाँ एक त्रिभुज ABC दिया है, जिसमें BC को खींचकर बिंदु D तक लाया गया है। यह एक कोण कोण ACD बना रहा है। स्पष्ट है कि कोण BCA तथा कोण ACD परस्पर संलग्न कोण हैं। त्रिभुज के शेष दो कोण कोण A तथा कोण B, Bahay kon ACD के दो सम्मुख Antah kon या दूरस्थ Antah kon कहलाते हैं। अब काटकर या अक्स यानी ट्रेस कॉपी लेकर कोण A तथा कोण B एक दूसरे के संलग्न मिलाकर कोण ACD पर रखिए, जैसा कि आकृति छह दशमलव आठ में दिखाया गया है। पृष्ठ एक सौ उनतीस। क्या ये दोनों कोण कोण ACD को पूर्णतया आच्छादित करते हैं? क्या आप कह सकते हैं M कोण ACD बराबर M कोण A जमा M कोण B है? आकृति छह दशमलव आठ। इस आकृति में एक त्रिभुज ABC दिया गया है। कोण ACD बाह्य कोण है त्रिभुज ABC का। इसमें यह दर्शाया गया है कि बाह्य कोण ACD कोण B और कोण A को मिलाकर भी प्राप्त किया जा सकता है। दो, जैसा कि पहले किया गया है, एक त्रिभुज ABC लेकर उसका बाह्य कोण ACD बनाइए। कोण मापक की सहायता से कोण ACD, कोण A तथा कोण B को मापिए। कोण A जमा कोण B का योग ज्ञात कर उसकी तुलना कोण ACD की माप से कीजिए। कोण मापक की सहायता से कोण ACD की माप कोण A जमा कोण B के बराबर होगी। यदि माप में कोई त्रुटि है तो इसकी माप लगभग बराबर होगी।
इन दो क्रियाकलापों को कुछ अन्य त्रिभुज लेकर और उनके बाह्य कोण खींचकर आप दोहरा सकते हैं। प्रत्येक बार आप यही पाएंगे कि त्रिभुज का बाह्य कोण उसके दोनों सम्मुख Antah कोणों के योग के बराबर होता है। एक चरणबद्ध व तर्कपूर्ण विधि से भी इस गुण की पुष्टि की जा सकती है। किसी त्रिभुज का बाह्य कोण अपने दोनों सम्मुख Antah कोणों के योग के बराबर होता है। दिया है त्रिकोण ABC लेते हैं। कोण ACD इसका एक बाह्य कोण है। दिखाना है M कोण ACD बराबर M कोण A जमा M कोण B। शीर्ष C से भुजा BA के समांतर CE रेखा खींचिए। आकृति 6.9। यहाँ एक त्रिभुज ABC दिया है जिसमें कोण ACD बाह्य कोण है। कोण A बराबर 1 और कोण B बराबर 2 है। बाह्य कोण ACD कोण X और कोण Y को मिलाकर बन रहा है। औचित्य, चरण, कारण। A कोण A बराबर कोण X। रेखाखंड BA रेखाखंड CE के समांतर है तथा रेखाखंड AC एक तिर्यक रेखा है, अतः एकांतर कोण समान होने चाहिए। B कोण 2 बराबर कोण Y। रेखाखंड BA रेखाखंड CE के समांतर है तथा रेखाखंड BD एक तिर्यक रेखा है, अतः संगत कोण समान होने चाहिए। C कोण 1 जमा कोण 2 बराबर कोण X जमा कोण Y। D अब कोण X जमा कोण Y बराबर M कोण ACD आकृति 6.9 से, अतः कोण 1 जमा कोण 2 बराबर कोण ACD। किसी त्रिभुज में बाह्य कोण और उसके दोनों सम्मुख Antah कोणों के बीच यह संबंध त्रिभुज के बाह्य कोण के गुण के नाम से जाना जाता है।
पृष्ठ 130। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक एक त्रिभुज के लिए बाह्य कोण भिन्न भिन्न प्रकार से बनाए जा सकते हैं। इनमें से तीन निम्न प्रकार से दिखाए गए हैं। आकृति छह दशमलव एक शून्य। आकृति छह दशमलव एक शून्य। यहाँ तीन त्रिभुज और उनके बाह्य कोण दिए गए हैं। इनके अतिरिक्त तीन और प्रकार से भी बाह्य कोण बनाए जा सकते हैं। उन्हें भी अनुमान से बनाइए। दो, किसी त्रिभुज के एक शीर्ष पर बने दोनों बाह्य कोण क्या परस्पर समान होते हैं? तीन, किसी त्रिभुज के एक बाह्य कोण और उसके संलग्न Antah kon के योग के बारे में आप क्या कह सकते हैं? उदाहरण एक, आकृति छह दशमलव एक एक में x का मान ज्ञात कीजिए। हल, सम्मुख अंतः कोणों का योग बराबर बाह्य कोण अथवा 50 डिग्री जमा x बराबर 110 डिग्री अथवा x बराबर 60 डिग्री। आकृति छह दशमलव एक एक। यहाँ एक त्रिभुज दिया गया है जिसमें Antah kon 50 डिग्री और x है, बाह्य कोण 110 डिग्री है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, प्रत्येक दशा में अंतः सम्मुख कोणों के बारे में आप क्या कह सकते हैं जबकि बाह्य कोण है? एक, एक समकोण, दो, एक अधिक कोण, तीन, एक न्यून कोण। दो, क्या किसी त्रिभुज का कोई बाह्य कोण एक सरल कोण भी हो सकता है? प्रयास कीजिए। एक, किसी त्रिभुज में एक बाह्य कोण की माप 70 डिग्री है और उसके अंतः सम्मुख कोणों में से एक की माप 25 डिग्री है। दूसरे अंतः सम्मुख कोण की माप ज्ञात कीजिए। दो, किसी त्रिभुज के दो अंतः सम्मुख कोणों की माप 60 डिग्री तथा 80 डिग्री है। उसके बाह्य कोण की माप ज्ञात कीजिए। तीन, क्या इस आकृति में कोई त्रुटि है? आकृति छह दशमलव एक दो। टिप्पणी करें। आकृति छह दशमलव एक दो। यहाँ एक त्रिभुज दिया गया है जिसमें दो Antah kon 50 डिग्री हैं और बाह्य कोण भी 50 डिग्री दिया गया है।
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।